हेलो गाइस, इस फॉर्म का जो ऑनलाइन है पंद्रह चार दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो गया है और आपका लास्ट जो है चौदह पाँच दो हज़ार इक्कीस तक है। और आप लोगों को जो ऑनलाइन करना है आपका वेबसाइट मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ उसको, W W W dot I G C A R dot G O V dot in, इस वेबसाइट में आप लोगों को ऑनलाइन करना है। और इसमें जो पहला जो पोस्ट है आपका एस ओ ई जीरो वन, जिसका पोस्ट कोड है साइंटिफिक ऑफिसर ई, इसमें एक वैकेंसी है। दूसरा जो आपका है टेक्निकल ऑफिसर ई, इसमें भी एक वैकेंसी है। तीसरा जो आपका साइंटिफिक ऑफिसर डी, इसमें तीन वैकेंसी है। चौथा जो आपका है टेक्निकल ऑफिसर सी, इसमें इकतालीस वैकेंसी है। पांचवा जो आपका टेक्नीशियन बी क्रैन ऑपरेटर, इसमें भी एक वैकेंसी है। पांचवा जो आपका वैकेंसी है स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री, इसमें चार वैकेंसी है। छठा जो आपका वैकेंसी है अपर डिवीज़न क्लर्क, इसमें आठ वैकेंसी है। सातवां जो आपका वैकेंसी है ड्राइवर ओजी, इसमें दो वैकेंसी है। और आठवां जो आपका सिक्योरिटी गार्ड, इसमें दो वैकेंसी है। नौ जो आपका है वर्क असिस्टेंट, इसमें बीस वैकेंसी है। और दसवां जो आपका वैकेंसी है कैंटीन अटेंडेंट, इसमें पंद्रह वैकेंसी है। इस तरह इसमें कुल अट्ठानवे पदों पर बहाली है। और दूसरा जो आपका है स्टीफन टेरी, इसमें आपका जो है कैटेगरी वन और कैटेगरी टू दो पदों पर बहाली है। जो पहला कैटेगरी वन है इसमें अड़सठ पोस्ट पे बहाली है और दूसरा जो आपका एक सौ इकहत्तर पोस्ट पे बहाली है। इसमें टोटल आपका होगा टू थर्टी नाइन पोस्ट पे वैकेंसी है। पहला जो पोस्ट है आपका साइंटिफिक ऑफिसर ई, इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है पीएचडी होना चाहिए मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग में या मटेरियल इंजीनियरिंग में। और आपका अगर बीटेक है मेटलर्जिकल एमएससी भी अगर है, एमएससी आपका फिजिक्स केमिस्ट्री मटेरियल साइंस में है और भी सिक्सटी परसेंट है, तब इसके लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए जो आपका एज है अट्ठारह साल से मिनिमम होना चाहिए, अठारह साल मिनिमम और चालीस साल आपका मैक्सिमम होना ज़रूरी है। और इसके लिए सैलरी जो आपका है अट्ठारह हज़ार आठ सौ रुपये दिया जाएगा, प्लस आपका डीए रहेगा, अलाउंसेस भी बहुत सारा रहेगा। और इसमें जो सिलेक्शन होगा आपका पर्सनल इंटरव्यू के थ्रू होगा और इसमें आपका टेस्ट भी होगा जिसमें पचहत्तर मार्क्स का होगा और एक क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स का रहेगा और एक नेगेटिव पर आपका एक मार्क्स काट लिया जाएगा। फाइनल सिलेक्शन जो आपका इसमें है वो पर्सनल इंटरव्यू में थ्रू जो आप मार्क्स लाएंगे उसके थ्रू होगा। दूसरा जो आपका है टेक्निकल ऑफिसर ई, इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग बीई होना ज़रूरी है या फिर बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी आप लोग करके रखें हैं तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगा गया है और आपका इसके लिए एक्सपीरियंस आपका नाइन नौ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है इसमें।
और एज लिमिट आपका इसमें भी अट्ठारह से चालीस साल तक के युवा अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपका जो सैलरी है अट्ठारह हज़ार आठ सौ से दिया जाएगा और इसमें आपका डीए भी रहेगा और अलाउंसेस भी इसमें दिया रहेगा। और इसमें भी सेम सिलेक्शन process है। तीसरा जो आपका है साइंटिफिक ऑफिसर डी, इसमें जो आपका है जैसे S O D zero one है, उसमें आपका जो है पीएचडी फिजिक्स मांगा है, फिजिक्स में आपका पीएचडी होना ज़रूरी है, या फिर electronics with bachelor of science physics, master of science physics, bachelor engineering and master of engineering, master of science और master of technology in electronics with sixty percent marks आपका सब में मांगा गया है। और इसमें लिए आपका तीन साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और भी आपका डिवाइस फैब्रिकेशन में। और आपका दूसरा जो है S O D zero two physical material science, इसके लिए आपका पीएचडी मांगा गया अभी फिजिक्स से, और बीएससी भी अगर है तब भी अभी आपका फिजिक्स से तब अप्लाई अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री अगर है तब भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगा है। S O D three physical metallurgical vacancy one, इसका भी आपका पीएचडी मांगा गया है और बीएससी भी है तब अपने अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें भी आपका अठारह से लेकर चालीस साल तक युवा अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो सैलरी आपका सड़सठ हज़ार सात सौ रुपया दिया जाएगा, प्लस डीए और अलाउंसेस भी इसमें इंक्लूडेड रहेगा। चौथा जो आपका पोस्ट है टेक्निकल ऑफिसर, इसमें जो आपका है पहला T O C zero one जो कोड है, पोस्ट कोड है, उसके लिए आपका M S C M tech in atmospheric science meteorological with sixty percent marks आपका मांगा गया है। दूसरा जो आपका T O C zero two, उसमें केमिकल में, उसमें और फिर T O C zero three से लेकर टी ओ सी टेन तक, इसमें सभी में बैचलर इंजीनियरिंग आपका मांगा गया है और आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स मांगा गया है। और या T O C zero sorry eleven जो है उसमें आपका जो है bachelor of science B S C मांगा गया है और भी आपका केमिस्ट्री से होना जरूरी है। और अगर एम एस सी करके रखे हैं तब आप ज़्यादा प्रेफरेंस आपको मिलेगा। फिर टी ओ सी ट्वेल्व, उसमें आपको फिजिक्स से आपका होना जरूरी है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपका अभी उसमें लिए ज़रूरी है। और इसके लिए आप लोगों को जो सैलरी दिया जाएगा, मतलब टी ओ सी जीरो वन से लेकर टी ओ सी ट्वेल्व तक, इसमें आपका जो सैलरी है वो छप्पन हज़ार एक सौ रुपया दिया जाएगा, प्लस डी ए और अलाउंसेस एक्स्ट्रा रहेगा। और इसमें भी आपका सिलेक्शन process सेम है, पचहत्तर क्वेश्चन, पचहत्तर ऑब्जेक्टिव आपका क्वेश्चन रहेगा और एक क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स का रहेगा। और सारे फाइनल सिलेक्शन जो आपका वो जो मार्क्स सिक्योर आप लोगों ने लेंगे, अटेम्प्ट कीजिएगा और इंटरव्यू में जैसे होगा उसके बाद ही आपका सिलेक्शन होगा।
पांचवा जो आपका पोस्ट है टेक्नीशियन बी क्रेन ऑपरेटर, इसमें भी आपका एसएससी होना चाहिए मैथ साइंस से, और एचएससी अगर फिजिक्स से है तब केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स सर्टिफिकेशन है और क्रेन ऑपरेटर है तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसका जो आपका एज है आपका 18 से लेकर 25 साल के युवा अप्लाई कर सकते हैं। और इसका सैलरी जो आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से ले दिया जाएगा, इसमें डीए और लाइसेंस भी आपका इंक्लूडेड रहेगा। इसका सिलेक्शन जो process है आपका, पहला जो है प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा, दूसरा जो आपका एडवांस टेस्ट होगा और तीसरा जो आपका ट्रेड स्किल टेस्ट होगा। और प्रीलिमिनरी टेस्ट जो आपका होगा उसमें मैथ का क्वेश्चन, साइंस का क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस क्वेश्चन रहेगा। टोटल 50 क्वेश्चन रहेगा, मैथ का 20, साइंस का 20 और जनरल अवेयरनेस का 10। और इसको क्वालिफाई करने के लिए आपका अनरिजर्व कैटेगरी से है तो 40% आपको लाना पड़ेगा। अगर आप फिर एडवांस जो है आपका उसमें भी अगर अनरिजर्व कैटेगरी से है तो आपका 30% मार्क्स लाना जरूरी है, तब जाके इसमें सिलेक्शन हो पाएगा। छठा जो आपका पोस्ट है स्टेनोग्राफर ग्रेड थ्री, इसमें आपका एसएससी 50% मार्क्स से होना जरूरी है मैट्रिक, और इसमें आपका टाइपिंग जो है 80 वर्ड पर मिनट होना चाहिए, वो भी इंग्लिश में शॉर्ट हैंड, और 30 word per minute English typing होना जरूरी है। और आपको इसमें कंप्यूटर का नॉलेज होना ज़रूरी है। और इसके लिए आपका जो एज है 18 से लेकर 37 साल के तक युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसका सैलरी जो आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपया plus D A plus allowances इसमें दिया जाएगा। आपका रिटन टेस्ट जो रहेगा उसमें 100 क्वेश्चन रहेगा, उसमें आपका general English, general knowledge, general intelligence and reasoning, quantity aptitude का रहेगा क्वेश्चन। सात नंबर जो आपका पोस्ट है अपर डिवीज़न क्लर्क, इसमें आपका 18 से लेकर 27 साल के युवा इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए आपका जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये दिया जाएगा प्लस डी और अलाउंसेस आपका दिया जाएगा। और इसमें भी आपका 100 क्वेश्चन रहेगा, वही सारा subject general English, general intelligence, general knowledge और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, ये सारा क्वेश्चन आपका रहेगा। और आठवां नंबर जो पोस्ट है ड्राइवर ओजी, इसमें आपका 10 पास होना जरूरी है और आपके पास heavy light and heavy vehicle का लाइसेंस होना जरूरी है। और इसके लिए आपका सैलरी जो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपया दिया जाएगा प्लस डी ए और लाइसेंस इसमें भी रहेगा। इसमें 18 साल लेकर 27 साल तक युवा अप्लाई कर सकते हैं। और इसका भी सिलेक्शन आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन एग्जाम दे के होगा, रिटन टेस्ट जो होगा उसमें 50 क्वेश्चन रहेगा और एक क्वेश्चन आपका 3 मार्क्स का रहेगा।
और इसका दो एग्ज़ाम होगा, पहला रिटन टेस्ट होगा, दूसरा होगा ड्राइविंग टेस्ट, वो दोनों में पास करिए तब इसमें सिलेक्शन हो पाएगा। नौ नंबर जो आपका सिक्योरिटी गार्ड, इसके लिए आपका एसएससी पास होना ज़रूरी है। और और इसका सैलरी आपका अट्ठारह हज़ार रुपये दिया जाएगा, प्लस डीए प्लस अलाउंसेस में रहेगा। और अगर जनरल कैंडिडेट आप लोग हैं तो हाइट आपका मेल में एक सौ सड़सठ होगा और फीमेल का एक सौ सत्तावन। और अगर कैंडिडेट है जैसे गुहा गढ़वाल हो गया, कुमाऊन हो गया, हिमाचल प्रदेश से है, गोहास हो गया, डोगरास हो गया, मथुरा कश्मीर वैली, लेह है, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, ये सारा का आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए लड़के के लिए, और लड़की के लिए एक सौ पचपन होना जरूरी है। और चेस्ट जो है अगर अनरिजर्व्ड है तो 80 आपका होगा अनएक्सपेंडेड, और एक्सपेंड करके आपका पचासी सेंटीमीटर होना जरूरी है। और उसी तरह आपका जैसे जेके हो गया, नॉर्थ ईस्ट हो गया, स्टेट हो गया, सिक्किम, लद्दाख, ये सारा से को बिलोंग करते हैं तो आपका भी चेस्ट इसमें 80 होना जरूरी है और एक्सपेंड करके आपका 85 होना जरूरी है। और इसके लिए जो आपका 100 मीटर का रन होगा वो 16 सेकंड आपको दिया जाएगा। लॉन्ग जंप जो होगा 3.65 मीटर, तीन चांस में आपको कंप्लीट करना है। चिनअप्स जो आपका है अगर 30 साल से ऊपर है तो 8 से 9 मानना है, 30 से 40 साल है तो 5 से 6, और चाल पुशअप जो है आपका जो 40 से 45 साल का है 16 17, और अब 45 साल के जो है 12 से 13 मानना है। सीटअप जो है आपका अगर 30 साल से ऊपर है तो 25 से 29 मानना है, और 30 से 40 है तो 20 से 24, और 40 और 45 से हैं, 40 से 45 के बीच में है तो 15 से 19, और 45 साल से ज़्यादा है तो 10 से 14 आपको सिटअप मारना पड़ेगा। और <clears throat> फीमेल के जो रन रहेगा आपका 100 मीटर का उसमें 20 सेकंड दिया जाएगा। लॉन्ग जंप आपका 2.7 मीटर जो है और 9 फीट और तीन चांस में आपको कंप्लीट करना है। इसके लिए आपका जो फीमेल के लिए है सीटअप आपका अगर 30 साल से ज़्यादा है तो 20 मानना है, 30 से 40 साल के तो 15, 40 से 45 साल के है तो 12, अब 45 साल से है तो 10, ये सारा मानना आपको। और इसमें जो आपका दो एग्ज़ाम होगा, पहला फिजिकल स्टैंडर्ड होगा और एक आपका रिटन टेस्ट। और रिटन टेस्ट में आपका कंप्रेशन रहेगा 25 मार्क्स का, जनरल अवेयरनेस रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप उसमें 25 मार्क्स का, एनालिटिक एंड बेसिस मैथ इसमें आपका 25 मार्क्स का रहेगा। वर्क असिस्टेंट इसमें भी आपका टेन पास होना जरूरी है। इसमें 18 से लेकर 27 साल के युवा अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अट्ठारह हज़ार प्लस डीए प्लस अलाउंसेस आपको दिया जाएगा। इसका जो आपका दो एग्जाम होगा, प्रीलिमिनरी टेस्ट और एडवांस टेस्ट। प्रीलिमिनरी टेस्ट में आपका मैथ्स, साइंस, जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन होगा और एडवांस टेस्ट में मैथ्स, साइंस, जनरल अवेयरनेस और बेसिक इंग्लिश का आपका क्वेश्चन रहेगा।
ग्यारह नंबर जो आपका है कैंटीन अटेंडेंट, इसमें भी आपका दो टेस्ट होगा, प्रीलिमिनरी और एडवांस। प्रीलिमिनरी में आपका सेम होगा, math, science, general awareness. Advance आपका मैथ, साइंस, जनरल अवेयरनेस और बेसिक इंग्लिश, ये सारा आपका टॉपिक रहेगा। इसी से आपका एग्जाम में सिलेक्शन होगा, इसी सारा एग्जाम को क्वालिफाई करने से। और स्टाइपेंड ट्रेनी जो है कैटेगरी वन, इसमें जो आपका है केमिकल से है आपका डिप्लोमा होना जरूरी है। सिविल से भी आपका अगर कैटेगरी टू जो है उसमें आपका सिविल से डिप्लोमा होना जरूरी है। कैटेगरी थ्री में आपका इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स का है जो और अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी फोर में जो है इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन का जो है और अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी फाइव में आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग, कैटेगरी सिक्स में आपका <clears throat> BSc है आपका, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी सेवन में आपका बीएससी फिजिक्स में आपका मांगा गया है इसमें। और इसमें सिलेक्शन जो है आपका जो रिटन टेस्ट में सेलेक्ट शॉर्ट लिस्ट होंगे और उनका पर्सनल इंटरव्यू होगा। और रिटन टेस्ट आपका उसमें सौ क्वेश्चन रहेगा, सब सारा ऑब्जेक्टिव रहेगा। एक क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स का रहेगा और एक नेगेटिव पे आपका एक मार्क्स काट लिया जाएगा। दूसरा जो आपका कैटेगरी टू ट्रेनिंग, इसमें आपका ड्राफ्ट्समैन का आपका जो है ड्राफ्ट्समैन कैटेगरी टू, कैटेगरी थ्री से लेकर कैटेगरी एट, कैटेगरी सेवन तक, इसमें आईटीआई मांगा गया है। एचएससी आपका सिक्सटी परसेंट मांगा गया है केमिस्ट्री मैथमेटिक्स से। कैटेगरी टू जीरो एट जो है लैब असिस्टेंट, इसमें एचएससी आपका फिजिक्स केमिस्ट्री एंड मैथ में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है, तब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी वन से लेकर एट तक में भी आपका सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। इसमें भी दो टाइप का एग्जाम होगा, प्रीलिम्स और एडवांस। प्रीलिम्स में आपका मैथ्स, साइंस, जनरल अवेयरनेस रहेगा और, और आपका जो है एडवांस में आपका भी आपका सेम वही टॉपिक रहेगा, मैथ्स, साइंस और जनरल अवेयरनेस रहेगा। और जैसे स्टैंडर्ड ट्रेनिंग जो रहेगा उसमें आपका पहला साल सोलह हज़ार दिया जाएगा और सेकेंड ईयर आपका अट्ठारह हज़ार दिया जाएगा। और कैटेगरी टू जो है आपका दस हज़ार पाँच सौ और उसमें सेकेंड ईयर आपका बारह हज़ार पाँच सौ और तीन हज़ार रुपये आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा। कैटेगरी वन स्टाइपेंड ट्रेनिंग जो है साइंटिफिक असिस्टेंट, इसमें चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपया दिया जाएगा, प्लस आपका अलाउंसेस भी आपको दिया रहेगा। और कैटेगरी टू टेक्नीशियन और जो आपका नाइन्टी परसेंट एबव आपका ये अचीव करेंगे तो उनको आपको पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपया दिया जाएगा, प्लस अलाउंसेस दिया जाएगा। और टेक्नीशियन बी, टेक्नीशियन बी इसमें आपका जो है इक्कीस हज़ार सात सौ रुपया पर मंथ आपको दिया जाएगा। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर सबका जो फीस दिया गया है, मैक्सिमम का आपका तीन सौ रुपया और मिनिमम का एक सौ रुपया, मतलब मैक्सिमम का सौ रुपया दिया गया और मिनिमम का आपका तीन सौ रुपया आपका फ़ी लगेगा। तो इसमें जो भी इम्पोर्टेंट था मैंने सारा कुछ बता दिया।
और वीडियो काफ़ी लंबा हो जा रहा है, फिर भी अगर अगर आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एडवर्टीज़मेंट मैं इसका कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग एडवर्टीज़मेंट को डाउनलोड कर लीजिएगा, पूरा पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आप लोग अप्लाई कीजिएगा। और कोई प्रॉब्लम होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वैकेंसी के बारे जानें, अप्लाई करें और इस वैकेंसी का फ़ायदा उठा पाएँ। अभी कोरोना काल में बहुत अच्छी वैकेंसी है और ऐसा वैकेंसी आप लोगों को दोबारा नहीं मिलेगा। Thank you for watching.